है दोस्तों आपके अपने चैनल ऑन स्टडी क्लास पर मैं आज आप लोगों को आर्थिक नियोजन क्या है इसके बारे में बताने वाला हूँ। तो आपका एग्ज़ाम बहुत ही नज़दीक है और क्या है कि आपका जो economics paper five का एग्ज़ाम जो कि उनतीस तारीख से है तो इसका हम लोग देखते हैं कि क्या है इसके बारे में। आप लोग सुनते रहेंगे, पढ़ते रहेंगे, देखते रहेंगे ताकि दिमाग में रहेगा क्लियर जब तक एग्ज़ाम नहीं हो जाता। तो ये इसका जो आंसर है वह है आर्थिक नियोजन वास्तव में दो शब्द आर्थिक और नियोजन से मिलकर बना है। क्लियर? आर्थिक का आशय आर्थिक क्रियाओं से है और नियोजन का आशय भविष्य की अनुमानित कठिनाइयों के विरुद्ध उचित प्रबंध करना है। बात समझ गए? आर्थिक नियोजन मतलब उसको भविष्य के लेकर के चिंता है कि उसको कैसी करके उसको हम क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं इस तरह से, ठीक है ना। और विरुद्ध प्रबंध करना है। हम यह भी कह सकते हैं कि आर्थिक उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए पहले से सुविचारित प्रबंध करना ही आर्थिक नियोजन है। बात सही है। तो सबके अनुसार सब रंग का परिभाषा होगा। तो देखते हैं प्रोफेसर लेविस के अनुसार आज मुख्य प्रश्न यह नहीं है कि किसी देश में नियोजन हो या नहीं, क्योंकि उस सभी देश में चाहे वह समाजवाद को मानते हो या पूंजीवाद को या मिश्रित अर्थव्यवस्था को, किसी न किसी रूप में नियोजन चल रहा है। इतना आशय अवश्य है कि कहीं दृश्य नियोजन है तो कहीं अदृश्य नियोजन है। इस प्रकार वे सभी नियोजनवादी हैं। आर्थिक नियोजन की कुछ परिभा-, प्रमुख परिभाषा इस प्रकार है। श्रीमती उंटन ने आर्थिक नियोजन को इस प्रकार परिभाषित किया है। आर्थिक नियोजन एक ऐसी प्रणाली है जिसमें बाजार को स्वेच्छापूर्वक कार्य करने के लिए स्वतंत्र न छोड़कर इस प्रकार संगठित किया जाता है कि वो आदर्श बन जाए। क्लियर? डॉक्टर डाल्टन के अनुसार क्या है कि व्याप-, व्यापक अर्थ में आर्थिक नियोजन विशाल साधनों के संरक्षण द्वारा निश्चित लक्ष्यों की प्राप्ति हेतु आर्थिक क्रियाओं का सचेत निर्देशन है। प्रोफेसर हेयक के शब्दों में आर्थिक नियोजन से अभिप्राय केंद्रीय सत्ता द्वारा उत्पादन क्रियाओं में निर्देशन है। आर्थिक नियोजन के उद्देश्य। आर्थिक नियोजन हमेशा किन्हीं निश्चित उद्देश्यों के लिए किया जाता है। बिना उद्देश्यों के जो नियोजन किया जाता है वह संसाधनों के उपयोग का एक राजनीतिक दिखावा होता है। वास्तव में नियोजन एक उद्देश्यपूर्ण क्रिया है। इसके उद्देश्यों के संबंध में कुछ प्रमुख विद्वानों ने निम्न प्रकार से अपने विचार प्रस्तुत किए हैं। क्वेश्चन आप लोगों का कुछ लंबा होगा, परंतु आप लोग ध्यान से सुनते रहेंगे जरूर, ठीक है। इस भी एफ डर्बिन के अनुसार, ई एफ डर्बिन के अनुसार है, सॉरी, नियोजन क्रिया स्वयं में एक उद्देश्य क्रिया है। किन्हीं पूर्व निश्चित उद्देश्यों के बिना नियोजन की कल्पना करना कठिन है। यह वह साधन है जिसका प्रयोग किन्हीं निश्चित लक्ष्यों की प्राप्ति के संदर्भ में किया जाता है। वाडिया एवं मर्चेंट के अनुसार मनुष्य के रहन सहन के स्तर को ऊंचा उठाना, आर्थिक साधनों को समुचित उपयोग करके उनका बहुमुखी विकास करना, सुखी एवं समृद्ध जीवन की संभावना को बढ़ाना, देश में परिवहन साधनों का समुचित प्रबंध करना, गृह उद्योगों को विकसित करना, ग्रामीण जीवन को सुविधाजनक बनाना एवं विस्तृत बाजारों का विकास करना, यही आर्थिक नियोजन के प्रमुख उद्देश्य है।
नियोजन के उद्देश्य पर विचार करने के समय वह ध्यान वह ध्यान में रखना आवश्यक है कि उद्देश्य दो प्रकार के हैं, दीर्घकालीन एवं अल्पकालीन। अल्पकालीन होते हैं। दीर्घकालीन उद्देश्य का संबंध देश का दीर्घकालीन आर्थिक समस्याओं से रहता है, जबकि अल्पकालीन उद्देश्य का संबंध तत्कालीन समस्याओं से रहता है। यहाँ पर भी ध्यान में रखना आवश्यक है कि अल्पकालीन उद्देश्य देश एवं समय के अनुसार बदलते हैं। यह कोई आवश्यक नहीं है कि सभी देशों के सामने एक ही तरह की अल्पकालीन समस्या हो। पुनः यह भी कोई आवश्यक नहीं है कि एक देश के सामने हमेशा एक ही तरह की अल्पकालीन समस्या आती रहे। उद्देश्यों पर विचार करने के समय यह भी ध्यान में रखना उचित होगा कि नियोजन के उद्देश्य केवल आर्थिक ही नहीं होते हैं, वरन सामाजिक एवं राजनीतिक भी होते हैं। ऐसी स्थिति में सभी उद्देश्यों पर विचार करना आवश्यक है। आर्थिक नियोजन के प्रमुख उद्देश्य के निम्न वर्गों में विभाजित किया जा सकता है। आर्थिक उद्देश्य क्या है? तो वस्तुतः आर्थिक नियोजन के अंतर्गत आर्थिक उद्देश्यों का सबसे अधिक महत्व होता है। वास्तव में आर्थिक उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए ही आर्थिक नियोजन का विकास किया गया है। आर्थिक नियोजन के कुछ प्रमुख उद्देश्य निम्न प्रकार है। पूर्ण रोजगार, अगर रोजगार मिल जाए तो उसका उद्देश्य तो सफल हो रहा है ना, तो इसी पॉइंट को समझना है कि पूर्ण रोजगार। बेरोजगार व्यक्ति समाज की दुश्मन होता है तथा बेरोजगारी बेरोजगारी अनेक समस्याओं को जन्म देती है, अतः पूर्ण रोजगार प्रदान किया जाना बहुत जरूरी होता है। आर्थिक नियोजन के द्वारा देश के बेकार साधनों का सदुपयोग करके रोजगार के अवसरों में वृद्धि की जा सकती है। जब तक कि बेरोजगारी की समस्या का समाधान नहीं होगा तब तक जनता के जीवन स्तर को ऊंचा नहीं उठाया जा सकता है। पहला पॉइंट। दूसरा, आत्मनिर्भरता। नियोजन की सहायता से प्रत्येक देश का आत्मनिर्भरता की ओर आगे बढ़ने का प्रयास करता है। इस प्रकार आत्मनिर्भरता को प्राप्त करने के उद्देश्य से ही आर्थिक नियोजन के मार्ग का चुनाव किया जाता है। अगला जो पॉइंट है, आय का समान वितरण। पूंजीवादी देशों में आय का असमान वितरण एवं प्रमुख समस्या होती है, अतः आय का समान वितरण भी आर्थिक नियोजन का एक प्रमुख आर्थिक उद्देश्य होता है। सरकार इसके लिए अमीरों पर अधिक करारोपण करके उसे गरीबों के कल्याण पर खर्च करती है। ये आय का जो समान वितरण है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है ना। जो बहुत से धनी व्यक्ति होते हैं उसका पैसा जो है कर के हिसाब से ले करके गरीबों में कुछ भी सामाजिक चीज़ें बना देती है, ठीक है, इस तरह से, या कोई भी योजना के तहत गरीबों को पैसा दे देती है। अधिकतम उत्पादन, लोगों के जीवन स्तर में वृद्धि करने तथा समाज का अधिकतर कल्याण करने के लिए अधिक उत्पादन करना बहुत जरूरी होता है। आर्थिक नियोजन का प्रमुख उद्देश्य राष्ट्रीय उत्पादन की अधिकतम करना है। उत्पादन को अधिकतम करने के लिए अनेक उपाय करने पड़ते हैं। पिछड़े क्षेत्रों का विकास होना चाहिए। अगला जो पॉइंट है, भारत जैसे विकासशील देश में पिछड़े क्षेत्रों का विकास करना देश की एक मौलिक समस्या होती है। नियोजन का उद्देश्य अविकसित एवं पिछड़े हुए क्षेत्र का आर्थिक विकास करना होता है। देश के विकास साधनों का पूर्ण उपयोग हम लोग करेंगे। देश में जो भी विकास साधन है उसका हम क्या करेंगे, पूर्ण उपयोग करेंगे तो ये समस्या हटेगी। अनेक देशों में प्राकृतिक साधनों का तो बहु बाहुल्य है, होता ही है, लेकिन वो उनका पूर्ण विदोहन न कर पाने के कारण गरीब बने रहते हैं। आज भारत के ही देख लीजिए।
भारत भी यह एक समस्या है। हाँ, यहाँ भी क्या है, एक समस्या। नियोजन का उद्देश्य यह भी होता है कि देश के बेकार साधनों का पूर्ण उपयोग किया जाए ताकि आर्थिक विकास की गति में तीव्रता लाई जा सके। जैसे कि हम लोगों को बहुत समय पहले ये जो है क्या कहते हैं, पानी ऐसे ही बर्बाद होता था, तो उससे अभी कोई लाइट बन रहा है। कहीं पर बहुत ऐसे संसाधन है जिसका उपयोग मतलब नहीं कर पाते थे हम लोग, यानी कि भारत में जो भी है बहुत संसाधन है ना प्राकृतिक, उसका यूज नहीं कर पाते। अब क्या है कि करने लगते हैं, अगर करना शुरू कर दे अगर अच्छे से यूज, तो इसको क्या कर सकते हैं, बढ़ाया जा सकता है, ठीक है ना। अवसर की समानता, अवसर जो भी अवसर आता है उनमें समानता होनी चाहिए। तो देश के प्रत्येक नागरिक को अवसर की समानता प्रदान करना भी नियोजन का एक आर्थिक उद्देश्य ही होता है। इसमें उत्पादन, विनिमय एवं वितरण की स्थिति को सुधारा जा सकता है तथा अर्थव्यवस्था में दोषों को दूर किया जा सकता है। आर्थिक सुरक्षा, आर्थिक नियोजन के कारण अवसर ही समानता आती है और प्रत्येक साधन को उसके श्रम व उचित प्रतिफल प्राप्त होता है। हम यह भी कह सकते हैं कि नियोजन में मजदूर को पर्याप्त मजदूरी, पूंजीपति को उचित ब्याज, भूस्वामी को लगान तथा शासी को लाभ प्राप्त हो ताकि संपूर्ण समाज को आर्थिक सुरक्षा प्राप्त हो सके। औद्योगिकरण को बढ़ावा, विशेष तौर से अविकसित देशों में औद्योगिकरण करना भी नियोजन का एक प्रमुख उद्देश्य होता है। आजकल तो औद्योगिकरण नियोजन का एक प्रमुख अंग बन गया है। बिल्कुल ये बात सही है। ऐसे संतुलित विकास के लिए औद्योगिकरण को प्रधानता देना ही पड़ती है। देखिए विकास करना है तो उद्योग को बढ़ाना होगा ही। औद्योगिकरण जो होता है, उद्योग सब लगाना, जैसे कि बहुत कम है बिहार में तो न के बराबर उद्योग सब है, तो इसलिए ये पिछड़ा हुआ भी राज्य है। तो अगला जो पॉइंट है उच्च जीवन स्तर। उच्च जीवन स्तर कैसे होगा? तो नियोजन के माध्यम से इस बात पर प्रयास किया जाता है कि जनता के जीवन स्तर में सुधार हो। आर्थिक साधनों का प्रयोग इस ढंग से किया जाता है कि समाज के अधिकतर अधिकतम लोग का कल्याण हो। आजकल प्रजातांत्रिक देशों में जनता के जीवन के स्तर में सुधार लाने के लिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली को मजबूत बनाया जाता है तथा नवीन वस्तुओं का निर्माण किया जाता है। सामाजिक उद्देश्य, हम आर्थिक नियोजन के सामाजिक उद्देश्यों को भी आर्थिक उद्देश्य से अलग नहीं कर सकते हैं। यह भी एक दूसरे के विरोधी न हो, वो पूरक है, ठीक है ना। नियोजन के सामाजिक उद्देश्य का सामाजिक सामाजिक कल्याण की विचारधारा को लेकर आगे बढ़ते हैं। नियोजन के कुछ प्रमुख सामाजिक उद्देश्य ये है। सामाजिक सुरक्षा, देश में नागरिक पूरी मेहनत तथा लगन के से कार्य करे। इनके लिए यह भी जरूरी है कि वह किसी आकस्मिक विपत्ति के समय पूर्ण रूप से सुरक्षित रहे। समाज में व्यक्तियों को सामाजिक सुरक्षा की व्यवस्था करना भी आर्थिक नियोजन का उद्देश्य होता है। सामाजिक सुरक्षा के अंतर्गत बेरोजगारी बीमा, चिकित्सा सुविधा, पेंशन सुविधा, बीमा, आश्रितों को रोजगार की व्यवस्था आदि की आदि को शामिल किया गया है। समाजवादी समाज की स्थापना, आर्थिक नियोजन का उद्देश्य समाजवादी समाज की स्थापना करना भी है। इसके लिए आय की असमानता को दूर करना, लघु एवं कुटीर उद्योगों को विकास करना, शक्ति परिवहन व अन्य सामाजिक सेवाओं का विस्तार करना।
सामाजिक संगठन में सुधार करना तथा उत्पादन में वृद्धि करना। कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना। अगली जो पॉइंट है, नियोजन का उद्देश्य देश में कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना भी होता है। राजनैतिक उद्देश्य क्या है? आज के युग में आर्थिक नियोजन के माध्यम से कुछ राजनीतिक उद्देश्य में भी पूरा किया जा सकता है। राजनीतिक उद्देश्य में राज्य की सुरक्षा, शक्ति एवं सामान की वृद्धि पर अधिक ध्यान दिया जाता है। आधुनिक नियोजन का कुछ प्रमुख राजनीतिक उद्देश्य निम्न है। ठीक है, सुरक्षा पहला, सुरक्षा संसार का कोई भी देश हो वह अपनी सुरक्षा पर सबसे अधिक ध्यान देना चाहता है। अपनी राजनीतिक सुरक्षा को बनाए रखने के लिए सैन्य बल को उच्च प्राथमिकता देना बहुत जरूरी है। प्रत्येक देश अपनी सैनिक शक्ति का विस्तार करने के लिए युद्ध सामग्री का स्वयं निर्माण करते हैं तथा कुछ सामग्री विदेशों से आयात करते हैं। इस कार्य के लिए आर्थिक नियोजन का सहारा लिया जाता है। हम यह भी कह सकते हैं कि आर्थिक नियोजन का प्रक्रिया का संचालन इस ढंग से किया जाता है कि देश की सुरक्षात्मक शक्ति में निरंतर वृद्धि हो। आज के युग में सुरक्षा के बिना आर्थिक विकास करना संभव नहीं है। चीन तथा पाकिस्तान के आक्रमण के बाद भारत नियोजन का, भारतीय नियोजन का प्रमुख उद्देश्य देश की सुरक्षा करना हो गया है। शांति, आज के युग में शासक दल आंतरिक राजनीतिक शांति बनाए रखने के लिए भी आर्थिक नियोजन का उपयोग करते हैं। जब तक देश में आंतरिक शांति नहीं रहेगी तब तक तीव्र गति से आर्थिक विकास नहीं हो सकेगा। अब तो विश्व शांति आर्थिक विकास के महत्वपूर्ण ढंग, महत्वपूर्ण अंग बन गया है। जिन देशों में आंतरिक शांति अधिक होती है उन देशों को सभी विकसित राष्ट्र तकनीकी एवं आर्थिक सहायता देना पसंद करते हैं। देखिए ये जो है शांति की बात, वो शांति कहीं ना कहीं जो देश के अंदर है वो सभी देश में अशांत है। कुछ ना कुछ ये जो जनसंख्या जिस रफ्तार से बढ़ रहा है आप लोगों को पता ही होगा, इसमें क्या हो रहा है कि अशांति का माहौल बना हुआ रहता है। कहीं भी न्यूज़ में सुनते हैं तो सभी देश का ये समस्या अभी फ़िलहाल चल रहा है और इस पर भी संयम करना बहुत ज़रूरी है। तो देखते हैं ये जो क्वेश्चन है एग्जाम में आ रहा है या नहीं, ये इसमें है कि बहुत इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था जो कि आप लोगों को ध्यान में रखना है। आपका एग्जाम बहुत नज़दीक है, आप लोग पढ़ते रहेंगे क्योंकि ये लास्ट है, इसमें अंक अच्छा अर्जित जरूर करना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.